देश का उभरता digital media network JT news only truth. हाल ही में आपको याद होगा, भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोहली अपनी पत्नी और बेटी संग वृंदावन पहुंचे थे। वहां उन्होंने बाबा हित प्रेमानंद गोविंद शरण जी महाराज के दर्शन किए और आशीर्वाद प्राप्त किया था। विराट कोहली बाबा के समक्ष करीब 45 मिनट तक बैठे और बाबा के पावन विचारों को ग्रहण किया। आखिर कौन है ये बाबा प्रेमानंद महाराज, जिनकी शरण में जाने से विराट कोहली भी खुद को रोक नहीं पाए? आइए जानते हैं बाबा प्रेमानंद महाराज के बारे में। बाबा हित प्रेमानंद गोविंद शरण जी महाराज का जन्म उत्तर प्रदेश के कानपुर जिले के आखिरी गांव सरसौल में हुआ था। बाबा प्रेमानंद जी महाराज का असली नाम अनिरुद्ध कुमार पांडे था। बाबा का जन्म एक बेहद ही साधारण घर में हुआ था। उनकी माता का नाम रमा देवी और पिता का नाम शंभू पांडे था। बाबा प्रेमानंद जी महाराज की माता धर्मपरायण महिला थी। उनके मन में सभी संतों के लिए सम्मान था। बाबा के पिता श्री शंभू जी एक भक्तिपूर्ण स्वभाव के व्यक्ति थे। बाबा प्रेमानंद जी महाराज का घर का माहौल बेहद ही अत्यंत शुद्ध, शांत और भक्तिपूर्ण था। बाबा के बड़े भाई भी नित्य प्रतिदिन श्रीमद् कथा का पाठ करते थे, जिसके कारण ही उनके घर में सुख और शांति का वास था। बाबा प्रेमानंद के पिता ने अपने सांसारिक जीवन के कुछ समय बाद ही उन्होंने अपने सांसारिक जीवन को त्याग दिया और संन्यास धारण कर लिया। बाबा प्रेमानंद के दादा भी सन्यासी थे। बाबा प्रेमानंद गोविंद जी महाराज का बचपन आम बच्चों की तरह मौज मस्ती और शरारतों में नहीं बीता, बल्कि उनका बचपन बेहद ही सरल, शांतिपूर्ण ढंग से बीता। बाबा प्रेमानंद जी महाराज बचपन से ही शांत, सरल स्वभाव के थे। बाबा हित प्रेमानंद जी गोविंद जी महाराज को बचपन से ही भक्ति पुस्तकें, ग्रंथ पढ़ने में रुचि थी। भक्ति भावों से भरे बाबा में ईश्वर को लेकर कई सवाल थे। उन्हें धार्मिक कथाओं में, ईश्वर की लीलाओं में, ग्रंथों में बड़ी जिज्ञासा थी। उन्होंने अपनी जिज्ञासा के चलते और मानव जीवन का अर्थ समझने के लिए तेरह साल की उम्र में अपने माता-पिता का घर छोड़ दिया था। इसके बाद उनका ब्रह्मचर्य जीवन शुरू हुआ। तब सबसे पहले उन्होंने कड़ी परिश्रम करके ब्रह्मचारी और सन्यासियों की दीक्षा प्राप्त की और इसके फलस्वरूप उनका नाम आनंद स्वरूप ब्रह्मचारी रखा गया और बाद में उन्होंने सन्यास भी स्वीकार कर लिया। बाबा का जीवन गंगा नदी के तट के किनारे ही बीता। वह वाराणसी के अस्सी घाट और हरिद्वार के बीच ही घूमते थे। उन्होंने किसी भी आश्रम का जीवन स्वीकार नहीं किया था। बाबा हमेशा गंगा माँ के किनारे ही रहते थे। धूप, भूख, सर्दी, बारिश, इन सब के बावजूद महाराज जी गंगा नदी के किनारे कड़ी तपस्या करते थे। बाबा कई दिनों तक बिना भोजन के भी रहते थे। बाबा कई दिनों तक एक साथ उपवास करते थे। बाबा सदैव ही भगवान की भक्ति में लीन रहते थे। माना जाता है संन्यास के कुछ समय बाद ही उन्हें भगवान शिव का आशीर्वाद मिला, जिसके फलस्वरूप उन्होंने वृंदावन आने का सपना देखा। तब से ही बाबा ने मानव जीवन को संवारने के लिए अपना जीवन प्रेरित कर दिया है। दस साल तक अपने गुरु की सेवा करने के बाद वह पूरी तरह वृंदावन के रंग में रंग गए हैं। फिलहाल इस समय बाबा हित प्रेमानंद गोविंद शरण जी महाराज शारीरिक समस्याओं से जूझ रहे हैं। उनकी दोनों किडनी खराब हो चुकी हैं। हम हमारे चैनल की ओर से उनकी लंबी उम्र और अच्छे स्वास्थ्य की कामना करते और आशा करते हैं कि उनका जीवन सुखमय और शांतिपूर्ण तरीके से बीते और उनका स्वास्थ्य हमेशा अच्छा बना रहे। और हम ये भी कामना करते हैं कि बाबा का जीवन का उद्देश्य सफल हो।
ऐसे ही बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए JT news only truth और सब्सक्राइब करें हमारा YouTube news channel JT news only truth.